सो हे दोस्तों 56 डे है आज हमारा Valid Anagram और Anagram के बारे में मैं काफ़ी बार बता चुका हूँ पहले भी और ये इजी क्वेश्चन है। छोटा सा क्वेश्चन है कि चेक करना है कि Anagram है या नहीं और इसी हिसाब से ट्रू और फॉल्स रिटर्न कर देना है। कैच ये है कि हम किस तरह से टाइम कॉम्प्लेक्सिटी और और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी के साथ खेल सकते हैं। यहाँ पे आपको कुछ डेफिनेटली नया सीखने को मिलेगा ईजी क्वेश्चन होने के बावजूद भी। तो चलो कॉपी पे चलते हैं।
आगे बढ़ने से पहले इसका लॉजिक समझ लो Anagram होते क्या हैं, काफ़ी बार बता चुका हूँ। जैसे आंट है और एन टी ए है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है ना, वो सब छोड़ो। इसमें ए है ए है एन है एन है टी है टी है, सब कुछ है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल चेक करना है कि क्या इनकी लेंथ बराबर है भाई, ये भी तीन है, ये भी तीन है, तो लेंथ ओके है दोनों की। सेकंड थिंग चेक करनी है क्या नंबर ऑफ अकरेंस एक ही बराबर है, इसमें भी एक है, इसमें भी एक है, है ना। तो ऐसी चीज़ें क्या होती हैं, Anagram होती हैं। तो ये दोनों Anagram है। तो जैसे हमें इनपुट मिला, दो स्ट्रिंग है, एस स्ट्रिंग और टी स्ट्रिंग, Anagram और नागाराम, जैसे जो भी लिख रखा है इन्होंने। तो इसमें ट्रू आउटपुट रिटर्न हो रहा है कि हाँ ये Anagram है, है ना। तो इसको करने के असल में तीन तरीके हैं, three ways. First one is कि अगर तुम्हें ओ ऑफ एन में काम करना है, ओ ऑफ एन हमारा टाइम भी लगेगा और स्पेस भी लगेगा, टी एंड एस, तो हैश मैप बनाओ, ठीक है। सेकंड थिंग इज़ हम Counter का यूज़ कर सकते हैं, एक Counter मेथड होता है Python में, एक लाइन में आंसर आता है। थर्ड थिंग इज़ सॉर्ट कर सकते हैं, ठीक है। एक एक तरीका समझो। सॉर्टिंग का तरीका आसान है। Anagram को अगर हम सॉर्ट करते हैं तो जैसे ये लिखा है ना Anagram, तो हम क्या करेंगे, sort A A A G M N R, sorted way हो जाएगा इसका अगर हम इसको सॉर्ट करते हैं तो, ठीक है। इसको सॉर्ट करते हैं तो भी यही आता है। तो अगर दोनों को सॉर्ट कर दिया, ठीक है, हम सॉर्टेड यूज़ करते हैं वैसे, सॉर्टेड कर दिया और दोनों इक्वल आ रहे हैं, एग्जैक्टली सेम आ रहे हैं, it means they are anagram, sense बनता है। तो ये हमारा सॉर्ट का तरीका हो गया। बस इसमें क्या होता है, कभी एन लॉग एन आ जाता है, मतलब उस, वो स्पेस की, स्पेस की दिक्कत तो नहीं होती, मगर टाइम की दिक्कत हो जाती है, ठीक है। कभी कभार स्पेस भी ले लेता है, मगर कुछ सॉर्टेड फंक्शन जो होता है नहीं लेते हैं, है ना। तो स्पेस में यहाँ पे स्पेस बचाया जा सकता है सॉर्टेड का यूज़ करके। सेकेंड थिंग इज़ अगर तुम्हें फास्ट भी करना है और साथ में स्पेस भी है तुम्हारे पास, तो use hash map. Hash map का यूज़ कर सकते हैं। किस तरीके से करेंगे, हम दो हैश मैप क्रिएट कर देंगे, इसमें की वैल्यू पेयर रखते हैं हैश मैप में, जैसे कि रखते ही हैं। एस हमारा स्ट्रिंग है और ऐसे ही टी के लिए भी की वैल्यू पेयर। अब की हमारी कैरेक्टर होगी, तो ए था हमारे पास, ठीक है, देखो ए है, जी है, एम है, मतलब जो भी है, ऐसे कोई ऑर्डर फिक्स नहीं होता है ना।
बस हमें अकरेंस हमें पता होनी चाहिए, वैल्यू होगी ए कितनी बार अकर हुआ है, तीन बार, तो तीन कर दिया। जी कितनी बार है, एक बार, एन एक बार, एम एक बार, आर एक बार, है ना। ऐसा नहीं है कि ऊपर नीचे भी कर सकते हैं, हमें की वैल्यू में तो कोई दिक्कत नहीं होती। Same goes to N T, है ना। तो इसमें भी एग्जैक्टली सेम चेक करते हैं, मतलब हम एस में आइट्रेट करेंगे फिर इसमें आइट्रेट करेंगे, ओ एफ एन में काम हो जाएगा। मतलब मैं चेक करूँगा कि क्या इसकी जो ए की की है, मतलब की अगर ए है तो वैल्यू अगर उसकी थ्री है, हाँ तो इसमें भी ए तीन बार आ रखा है, तो ए तीन दिखता है मेरे को। तो बस बाकी तो अब कोड देखो तब समझ में आएगा तुम्हें।
जो अभी हमने हैश मैप का तरीका बताया था उसी को इम्प्लीमेंट करते हैं। हमने काउंट एस और काउंट टी के लिए दो हैश मैप क्रिएट कर दिए, और अगर हम हमारी इनिशियली चेक कैसे करेंगे, अगर लेंथ ही इक्वल नहीं है तो फॉल्स रिटर्न कर दो, है ना। अगर लेंथ ही इक्वल नहीं है, मान लो माउस और कैट में अंतर Anagram चेक कर रहे हैं तो कोई सेंस ही नहीं बनता है, तो ऐसे केस को पहले ही फॉल्स कर दो। फिर अगर दोनों की लेंथ इक्वल है तो हम चेक करेंगे, देखो सी एस यानी C S is the hash map, और उसके अंदर की यहाँ पे क्या रहेगी, की रहेगी, और उसकी वैल्यू जो है वो इक्वल टू के बाद आएगी, है ना। तो सी एस एस आई यानी एस आई एक पर्टिकुलर स्ट्रिंग यानी S of I, S string में आई एथ एलिमेंट को चेक करा जा रहा है, दैट इज़ कोई भी एक कैरेक्टर होगा, उस कैरेक्टर की वैल्यू जो होगी वो one plus C S dot get. अब ये गेट क्या होता है मैंने तुम्हें पहले भी बता रखा है। अगर तुम्हारे पास लेट से ए आया, ठीक है, Anagram में ए आया पहले, और C S I is equals to one plus C S dot get S I comma zero, यानी अब हमारे पास की क्या है, ए है, वैल्यू क्या होगी उसकी, इनिशियली तो ज़ीरो होगी ना। तो वही चीज़ का पता होने के लिए अगर मैं इसको नहीं लगाता, गेट फंक्शन नहीं यूज़ करता, डायरेक्ट सिर्फ सी एस यही लिख देता, है ना, तो एरर आता, क्योंकि हमारे पास पता नहीं है। बोल रहे हैं कि अगर है कोई वैल्यू उसकी तो ठीक है, वरना ज़ीरो डिफ़ॉल्ट रखो। तो इनिशियली तो ज़ीरो डिफ़ॉल्ट होगी, उसके बाद बाकी सब में वन वन ऐड होता जाएगा। तो ए की की अगर ए है, वैल्यू हमारी थ्री हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे Anagram में थ्री बार आ रहा है जब तक ये फॉर का लूप चलेगा। सेम गोज़ फॉर टी, हमने टी स्ट्रिंग में भी ऐसे ही चेक करा, फिर जब दोनों की की वैल्यू पेयर का हैश मैप बना दिया हमने, फिर चेक करा हर एक कैरेक्टर को सी एस में से, ठीक है, यानी काउंट एस में से, एस स्ट्रिंग में से, और अगर उसका कैरेक्टर का वैल्यू जो है बराबर नहीं आ रहा है, देखो सी एस डॉट गेट यहाँ पे भी क्यों करना पड़ा, फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ पे एग्जांपल टू में देखो रैट और कार है, तो हमने जब सी एस बनाया, काउंट एस करा, तो यहाँ पे टी को, टी की वैल्यू आ गई वन, क्योंकि एक बार टी मौजूद है इसमें स्ट्रिंग एस में, मगर यहाँ पे स्ट्रिंग टी में चेक करा तो एक बार आर मौजूद है, टी तो मौजूद है ही नहीं। तो ऐसे क्या करें, क्योंकि जब ये टी का काउंट करेगा तो यहाँ पे तो मिलेगा ही नहीं वो, है ना। तो अगर नहीं है तो ज़ीरो वैल्यू कर दो, इसका मतलब ये वन था, ये ज़ीरो था, तो रिटर्न कर दिया फॉल्स, इसलिए कार और रेड फॉल्स हो गया, ठीक है। इसको थोड़ा, थोड़ा सा कैच था ये, और रिटर्न कर दिया ट्रू। अगर ये सारी कंडीशन फॉल्स वाली गायब हो जाती हैं तो एग्जैक्टली हमारा Anagram होता है। तो ये था हमारा एक तरीका यूजिंग हैश मैप, जिसमें हमने ट्रैवर्स करा। तो ओ ऑफ एक्चुअली में ओ ऑफ एन को हम क्या बोलते हैं, O of S plus T बोल देंगे, ठीक है। एस और टी की जो स्ट्रिंग है, है ना, वो टाइम और स्पेस लग जाएगा हमारा O of S plus T strings की लेंथ, है ना। तो ये हमारा हैश मैप वाला सॉल्यूशन था। एक सॉल्यूशन है ये, इसका मैं लिंक तुम्हें वैसे दे दूंगा। ये है क्या, Counter वाला फंक्शन। देखो यहाँ पे क्या कर रखा है, जैसे फ्रॉम कलेक्शन इंपोर्ट Counter। अब ये चीज़ें पहले से ही Leetcode में करके रखते हैं वो, तो स्ट्रिंग इसमें लिखा है, हमारे पास ये स्ट्रिंग दे रखी है। अब Counter जब चलाया ना हमने स्ट्रिंग पे, तो हमें पता चल गया ए जो है वो चार बार मौजूद है, बी जो है तीन बार मौजूद है। तो जब कलेक्शंस में Counter मिल रहा है हमें, एक हैश मैप क्रिएट करने वाला पहले से ही मिल रहा है, तो why to make our own, ठीक है। तो हम ऐसे भी कर सकते हैं कि डायरेक्टली उसको यूज़ कर दें, तो हम यही चीज़ करते हैं। यहाँ पे भी तुम्हें करके दिखाता हूँ। तो लेट से इस कोड को हमने बंद कर दिया, यहाँ पे आ गए। अब हम यहाँ क्या करेंगे, रिटर्न कर देंगे Counter को। Counter किसका, एस का। चेक करेंगे counter, these are hash maps, ठीक है, ये ऑलरेडी क्रिएट कर देते हैं हैश मैप टी का, है ना। एस और टी के Counter, वो नीचे वाला कोड तो रनेबल था, ठीक है, मतलब मैंने चेक कर लिया था तभी बनाया है ना। तो अगर Counter हमारे इक्वल आते हैं तो रिटर्न कर दो ट्रू, एल्स रिटर्न कर दो फॉल्स, ठीक है। तो देखो ट्रू रिटर्न हो गया, एक्सेप्टेड है, ठीक है। सेकेंड केस क्या है, ये वाला केस भी तुम्हें मैंने बता दिया, ठीक है। ये देखो वन वर्ड था ये, ठीक है, इट्स नॉट चीटिंग, मतलब अगर तुम्हें यूज़ करना है कलेक्शन का तो कर सकते हो। थर्ड केस वॉज, मैंने तीसरा तरीका क्या बताया था, सॉर्ट कर देंगे। तो सॉर्टेड में हमारा थोड़ा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगी, O of N log N हो जाएगी, मगर स्पेस की दिक्कत हमने उसी का सॉर्टेड वर्जन लिया है, ठीक है। क्या कभी कभार स्पेस भी कंसीडर करते हैं तो रिटर्न कर देंगे अगर दोनों को सॉर्ट करा जाए, है ना, मतलब ए ए ए ए तीन बार आ जाएगा। ऐसे करके जब सॉर्टिंग के साथ हम काम करेंगे तो उसके बाद दोनों ही इक्वल आने चाहिए। ऐसा केस है तो रिटर्न ट्रू कर दो, एल्स रिटर्न कर दो फॉल्स। तो इस केस में भी हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये तीन तरीके थे हमारे, और the जेन्युइन वन वॉज जो भी तुम्हारे हिसाब से सही लगे। वैसे तो hash map was the best मेरे हिसाब से, है ना, तो इसका भी ट्रू आ गया। अब ये तीनों अप्रोचेस तो मैं बता दिए, इसका कोड डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और मेरा नाम है केशव, आप देख रहे हैं techED। नए आए हो चैनल पे तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो पे।